दोस्तों, Ambedkar classes में आप सबका स्वागत है। इस वीडियो में लूसेंट के physics के चैप्टर वाइज onliner क्वेश्चन को हम लोग कवर करेंगे, जो किसी भी एग्ज़ाम के लिए इम्पोर्टेंट है। देखिए, इसका जो चैप्टर नंबर है चार, गुरुत्वाकर्षण। चलिए क्वेश्चन चालू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, पृथ्वी पर गुरुत्वाकर्षण का मान होता है। पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण मान जो होता है यानी स्मॉल जी का मान होता है 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। साथ ही चंद्रमा में गुरुत्व त्वरण का मान होता है 2.37 मीटर पर सेकेंड। उसी के साथ साथ सूर्य में गुरुत्व त्वरण का मान होता है 42 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू, पृथ्वी की सतह में ऊपर या नीचे जाने पर जी का मान क्या होता है? पृथ्वी से सतह से ऊपर या नीचे जाने पर जी का मान क्या होता है? घटता है। Next next question number three, G का मान सर्वोत्तम कहाँ पर होता है? जी का मान सबसे अधिक कहाँ पर होता है? जी का मान जो होता है सबसे अधिक ध्रुवों पर। जी का मान सबसे अधिक कहाँ पर होता है? ध्रुवों पर। और सबसे कम यानी शून्य, शून्य कहाँ पर होता है? शून्य होता है केंद्र पर। और, और जी का मान न्यूनतम कहाँ पर होता है? न्यूनतम जो होता है विषुवत रेखा पर। क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर पाँच, पृथ्वी की घूर्णन गति जी, घूर्णन गति बढ़ने पर जी का मान क्या होता है? घूर्णन गति बढ़ेगा तो जी का मान क्या हो जाता है? कम हो जाता है। क्वेश्चन नंबर छः, पृथ्वी की घूर्णन गति घटने पर जी का मान क्या होता है? अगर घूर्णन गति घटेगा तो जी का मान क्या हो जाता है? बढ़ जाता है। क्वेश्चन नंबर सात, एक व्यक्ति लिफ्ट से ऊपर की ओर जाता है तो उसका भार प्रतीत होता है, बढ़ा हुआ प्रतीत होता है। क्वेश्चन नंबर आठ, जब लिफ्ट नीचे की ओर आती है तो व्यक्ति का भार प्रतीत होता है, जब लिफ्ट नीचे की ओर आती है तो घटा हुआ प्रतीत होता है। क्वेश्चन नंबर नौ, यदि लिफ्ट एक समान वेग से ऊपर या नीचे जाती है तो पिंड का भार प्रतीत होगा अपरिवर्तित, अपरिवर्तित। यदि लिफ्ट नीचे उतरते समय लिफ्ट की डोरी टूट जाए तो ऐसी स्थिति में पिंड का भार प्रतीत होता है, भार क्या हो जाता है? शून्य हो जाता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, प्रत्येक ग्रह सूर्य के चारों ओर एक कक्षा में परिक्रमा करती है, इसको क्या कहते हैं? दीर्घवृत्त यानी इलिप्टिकल।
क्वेश्चन नंबर बारह, वरुण का परिक्रमण काल कितने वर्ष का होता है? वरुण जो ग्रह है उसका परिक्रमण काल कितना होता है? एक सौ पैंसठ वर्ष। क्वेश्चन नंबर तेरह, जब ग्रह सूर्य के निकट होता है तो वेग क्या होता है? देखो जब ग्रह सूर्य का जब निकट आएगा, जितना सामने होगा उसका वेग क्या होगा, उतना ही बढ़ेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह, ग्रह के चारों ओर परिक्रमा करने वाले ग्रह पिंडों को क्या कहते हैं? जैसे सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने वाले को ग्रह कहते हैं, उसी प्रकार ग्रह के चारों ओर परिक्रमा करने वाले को क्या बोलते हैं? उपग्रह। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, उपग्रह का परिक्रमण काल का द्रव्यमान पर क्या प्रभाव पड़ता है? उपग्रह का जो परिक्रमण काल होता है उसका द्रव्यमान पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है। क्वेश्चन नंबर सोलह, उपग्रह पृथ्वी से जितनी अधिक दूरी पर होगी उसका चाल क्या होगा? जैसे उपग्रह जो होता है पृथ्वी से जितना अधिक दूर होता है उसका चाल उतना ही कम, जितना पास में होगा उतना अधिक चाल होगा और दूरी जितना होगा उसका चाल उतना ही कम होगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह, उपग्रह का परिक्रमण काल सबसे अधिक कब होता है? उपग्रह का परिक्रमण काल सबसे अधिक कब होता है? जब पृथ्वी से अधिक दूरी होगा, क्योंकि जब अधिक दूर होता है तो उसका चाल कम होता है और तो इसमें परिक्रमण काल यानी समय क्या होगा, जितना दूर होगा उसका परिक्रमण काल उतना ही अधिक, इसीलिए वरुण ग्रह का जो सबसे लास्ट में, इसीलिए उसको एक सौ पैंसठ वर्ष लगता है, सबसे अधिक लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अठारह, भू अस्थायी उपग्रह लगभग कितनी ऊंचाई पर पृथ्वी की परिक्रमा करती है? मतलब भूस्थायी उपग्रह यानी कृत्रिम उपग्रह सब जो है वो पृथ्वी से कितनी ऊंचाई पर होती है? तो छत्तीस हज़ार किलोमीटर ऊंचाई पर होती है। कितना? छत्तीस हज़ार किलोमीटर ऊंचाई पर। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, संचार उपग्रह स्थापित करने की संभावना सबसे पहले किसने व्यक्त किया था? तो संचार उपग्रह यानी कृत्रिम उपग्रह को स्थापित करने का जो संभावना सबसे पहले दिया था आर्थर सी क्लार्क ने दिया था, आर्थर सी क्लार्क। नेक्स्ट और ये लास्ट क्वेश्चन, पृथ्वी की पलायन वेग का मान क्या होता है? पृथ्वी की पलायन वेग का मान क्या होता है? ग्यारह पॉइंट टू मीटर प्रति सेकंड किलोमीटर, ग्यारह पॉइंट टू किलोमीटर, यहाँ मीटर हो गया गलती से, क्या होगा? किलोमीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। अगर इस वेग से कोई भी व्यक्ति या कोई भी चीज़ वस्तु पृथ्वी से ऊपर फेंका जाएगा तो पलायन कर जाएगा। पलायन कर जाने का मतलब है कि पृथ्वी से वो बाहर चल जाएगा, गुरुत्वाकर्षण का जो रेंज है उससे क्या होगा, बाहर हो जाएगा।
अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, क्योंकि हम लोग इसमें कम से कम समय में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को पढ़ा रहे हैं, जो कि बहुत कम समय में आपको अच्छा अच्छा क्वेश्चन, जो कि लूसेंट में जो नया बच्चा है, जो क्या आता है क्वेश्चन क्या नहीं नहीं जान पाते हैं, उनके लिए ये बहुत ही अच्छा वीडियो है। अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक कीजिए, प्लस अगर कोई गलती हो या मिसप्रिंट हो तो उसमें आप कमेंट करके बताएं। Thank you.